Hello students, myself is Abhilashi Sharma on my channel JANKARI HITT. Welcomes all of you. आज हम बात करेंगे प्लस वन लेवल में अकाउंटेंसी से रिलेटेड बहुत महत्वपूर्ण topic that is bills of exchange. Bill receivable, bills payable, accounting treatment for bills of exchange, drawer और ड्राई की बुक्स में कैसे उसका accounting treatment होता है, Practical Problems भी करेंगे। साथ में जब Practical Problems होंगी तो उसमें बिल रिसीवेबल को जब बैंक से डिस्काउंट कराते हैं तब Accounting treatment कैसे करते हैं, इन सब के बारे में बात करेंगे। Let's move ahead with me to discuss all these contents in this video. तो स्टूडेंट्स कुछ अलर्ट्स हैं, ध्यान रखें कि वीडियो कंप्लीट देखें शुरू से लेके एंड तक, और साथ में फुल स्क्रीन करके देखें। आप जिस डिवाइस को भी यूज कर रहे हो, हेडफोन ईयरफोन को यूज करेंगे तो कंटेंट ज्यादा क्लियर होगा। एक बात और बहुत महत्वपूर्ण, Bills Of Exchange का जो Basic कंटेंट है वो इसी चैनल पर ए थर्टी फोर जो वीडियो है Basic से रिलेटेड, उसमें बहुत क्लियरली मैंने बिल ऑफ एक्सचेंज क्या है, इसकी पार्टीज क्या है, Promissory notes क्या है, Promissory notes और Bills Of Exchange में डिफरेंस क्या है, due date कैसे कैलकुलेट कर रहे हैं, सारे कंटेंट मैंने बिल्कुल डिटेल में बताए हैं। अगर आपको उसकी नॉलेज नहीं है तो प्लीज ए थर्टी फोर वीडियो जरूर देखें आप, इसी चैनल पर वो इससे पहले उपलब्ध है। तो बात करते हैं Bills Of Exchange, ब्रीफ में करेंगे क्योंकि डिटेल में मैं बता चुका हूं ये सारे कंटेंट जो नेक्स्ट वन और टू मिनट में हम डिस्कस करेंगे। Bills Of Exchange क्या है? It's an instrument in writing containing an unconditional order signed by the maker directing a certain person to pay a sum of money only to or to the order of certain person or to the bearer of the instrument. Bill of exchange एक रिटन डॉक्यूमेंट है जो नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट की सेक्शन फाइव के अकॉर्डिंगली उसको एक लीगल आइडेंटिटी प्राप्त है, जिसमें अनकंडीशनल ऑर्डर होते हैं बिल ऑफ एक्सचेंज को बनाने वाले व्यक्ति के द्वारा किया गया ऑर्डर होता है, जिसमें वो किसी व्यक्ति को ऑर्डर करता है कि वो निश्चित अमाउंट निश्चित डेट को उसको या उसके ऑर्डर के अनुसार जिस व्यक्ति को भी कहेगा उसको भुगतान कर दे, ऐसा ऑर्डर दिया जाता है। Bills Of Exchange में जैसे मैंने पहले उस वीडियो में भी बताया थर्टी फोर में, ब्रीफली तीन पार्टीज होती हैं, drawer, drawee and payee. Drawer कौन होता है? The person who issues the bill of exchange और the maker of bill of exchange. जो बिल ऑफ एक्सचेंज को बनाता है, जो इशू करता है, वो drawer होता है। ड्राई क्या है? The person to whom the bill of exchange is issued, जिसको ऑर्डर किया जाता है टू पे the amount के वो बिल पैसे का भुगतान करे, और जो एक्सेप्टेंस देता है बिल ऑफ एक्सचेंज पर कि यस I will pay, उसको ड्राई कहते हैं। Third party is the payee, the person to whom the payment is made, जिसको पैसे दिए जाते हैं, वो drawer भी हो सकता है या जिसके फेवर में बिल को इंडोर्स किया गया है, ट्रांसफर किया गया है, वो भी payee हो सकता है जिसको फाइनली पैसे मिलेंगे।
आगे बात करते हैं Bills Of Exchange का बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, that is regarding due date और date of maturity. It's a date on which payment is expected और ड्यू। जिस डेट को बिल की पेमेंट होनी है that is due date. Due date calculate कैसे करते हैं? Bills Of Exchange में due date निकालने का पीरियड दिया होता है, तीन महीने दो महीने। उसमें ध्यान रखना तीन दिन ग्रेस की ऐड किए जाते हैं फाइनल डेट निकालते हुए। उन तीन दिनों को डेज ऑफ ग्रेस कहते हैं, ध्यान रखना। तीन महीने का बिल है, मान लो एक जनवरी को इशू किया, तीन महीने बन गए एक अप्रैल को पूरे हो गए, उसमें तीन दिन ग्रेस के ऐड करते हैं जब भी due date निकालनी है, ध्यान रखना ये बड़ा इंपॉर्टेंट इशू। साथ में कुछ शर्तें होती हैं। If emergency holiday has been declared on due date, अगर अचानक due date हमारी फिक्स थी, इमरजेंसी हॉलीडे डिक्लेयर कर दें, तो उससे नेक्स्ट डे जो है वो due date माना जाएगा। अगर due date कैलकुलेट करते हुए तीन दिन ऐड करने के बाद जब due date कैलकुलेट की, उस दिन संडे आ रहा है या गजटेड हॉलीडे है, तो एक दिन पहले का दिन जो है वो due date माना जाता है, ये ध्यान रखना। आगे स्टूडेंट बात करते हैं हम इस टॉपिक से रिलेटेड बड़ा इशू है, that is promissory note. Promissory note क्या है? It's a legal financial tool declared by a party promising another party to pay the debt on a particular day. It is written agreement signed by the drawer with the promise to pay the money on a specific date or whenever demanded. Promissory note भी लीगल डॉक्यूमेंट है, पर ये दूसरे व्यक्ति द्वारा लिखा जाता है जिसने पैसे देने हैं। जैसे Bills Of Exchange कौन लिख रहा था, ऑर्डर कौन कर रहा था, जिसने पैसे लेने हैं। इसमें जिसने पैसे देने हैं वो व्यक्ति प्रॉमिस करता है कि I will pay that amount on a particular date, और जिसकी वो वैल्यू प्राप्त कर चुका है। Bills Of Exchange और Promissory Note के रिगार्डिंग आपको बता दूं, दोनों के Format, पार्टीज ये क्या है, ये सारा 34 जो नंबर वीडियो है उसमें मैंने डिटेल में बताया है। इस पार्टी कौन सी होती है, drawer और maker and the payee. Maker कौन होता है, जो प्रॉमिस करता है to pay the amount. Payee कौन होता है, जिसको पेमेंट की जाएगी। ओके, ये है पार्टीज ऑफ Promissory Note. एक बात ध्यान रखना, जो Bills Of Exchange है या Promissory Note है, जब हम accounting treatment के बिहाफ से देखते हैं तो इसके दो रूप देखने को मिलते हैं। One is the bill receivable, second one is the bills payable. The person who is to get the amount of bill of exchange is a bill receivable for him, as seller draws bill on a purchaser. Similarly, the amount of promissory note is also payable to the seller. ध्यान से भी, वो व्यक्ति जिसने Bills Of Exchange का पैसा प्राप्त करना है उसके लिए वो bill of exchange bill of receivable bill receivable होता है।
जैसे सेलर है, उसने परचेजर पर जिसने वस्तुएं परचेज की थी उस पर बिल ड्रा किया, तो सेलर के लिए वो Bills Of Exchange क्या है? Bills receivable. इसी तरह से Promissory note जिसमें वो प्रॉमिस करता है कि मैंने इतना अमाउंट उस व्यक्ति को पे करना है जिसको पे करना है, उसके लिए वो Promissory note Bills receivable होगा। दूसरा है bills payable. On the other hand, when we talk about the bill of exchange, bill of exchange is the bills payable for the acceptor or purchaser. Yes, जो परचेज करता है, जिसने एक्सेप्टेंस दिया है कि यस आई विल पे, उसके लिए वही Bills Of Exchange या Promissory note क्या होता है? Bills payable. ये ध्यान रखना। Clear? Accounting treatment for bill of exchange <clears throat> बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, जिसके बारे में हम देखना है आज, मेजर इशू है। इसमें अलग-अलग कंडीशंस आएंगे, जिसमें से पहली कंडीशन क्या है? When bill is retained by the drawer let M till date of maturity. मान लो डेट ऑफ मैच्योरिटी जिस दिन पेमेंट होनी है उस दिन तक बिल को drawer ने अपने पास रखा है। हमने, हमने उस drawer का नाम एम मान लिया इजी बनाने के लिए, अकाउंटिंग एंट्री लिखने के लिए, और drawee को हमने एन मान लिया। सबसे पहले सोचो कि एम ने एन को गुड्स सेल की, तो एंट्री क्या होगी भी in the books of M drawer है जो N account debit to sale, और drawee ने परचेज की है भी एन ने, तो purchase account debit to M. ये तो नॉर्मल क्रेडिट सेल की होगी, being goods sold to N, being goods purchased from M on credit. इसके बाद क्योंकि अब क्रेडिट हो गया तो पैसों की पेमेंट कब होगी? Bills Of Exchange लिखा एम ने, एन पर ऑर्डर किया कि you will pay the money, N ने एक्सेप्ट किया। जब एक्सेप्टेंस रिसीव होगी तो वो लीगल डॉक्यूमेंट बन गया Bills Of Exchange, जो एन के लिए बिल पेएबल है और एम के लिए क्या है, वही डॉक्यूमेंट Bills receivable है। जब acceptance milli, bill receivable account debit to N's account. Clear? अब बिल रिसीवेबल बिजनेस के लिए एसेट बन गई, एक तरह की बिजनेस की एसेट। दूसरी तरफ जब हम एन की बुक्स में देखें, एन ने एक्सेप्टेंस दी है, M's account debit to bills payable, इसने पैसे देने हैं, इसके लिए बिल्स पेएबल क्या बन गई? लायबिलिटी। समझ लगा भी? आगे बात करते हैं, और जब maturitydate I, at the time of maturity on payment, ध्यान से उसी कंडीशन को आगे बढ़ा रहे हैं। maturitydate को पेमेंट करनी थी तो एम को पैसे मिल गए, cash account debit to bills receivable, और drawee एन ने पेमेंट कर दी, बिल्स अपनी लायबिलिटी की पेमेंट कर रहा है, bills payable account debit to cash. समझ लगा भी? ध्यान रखना, जब हम बिल रिसीवेबल और बिल पेएबल को डिसाइड करना है तो ये बात ध्यान रखना, Promissory note और Bills Of Exchange दोनों का अकाउंटिंग ट्रीटमेंट सेम ही होता है। क्लियर?
अगर जीएसटी से रिलेटेड सेल परचेज हो, ये ध्यान रखना, in case of GST the entries of sale purchase will be with GST. In case of general normal entries of sale and purchase, जैसे हम नॉर्मल सेल परचेज की एंट्रीज करते हैं जीएसटी के साथ, तो बिल ऑफ एक्सचेंज में भी सेल परचेज के साथ वही ढंग होगा कि परचेज के साथ इनपुट जीएसटी लगता है, सेल के साथ आउटपुट लगता है। आप वो जीएसटी की एंट्रीज देख सकते हो इस चैनल पर, पाँच छह वीडियोस मैंने डाली हैं डिफरेंट एंट्री से रिलेटेड, और बाकी सारी एंट्री सेम रहेंगी, सिर्फ सेल परचेज पर इफेक्ट पड़ेगा, ये ध्यान रखना। बाकी एंट्री जो नॉर्मल बिल ऑफ एक्सचेंज की है वही रहने वाली है। ओके, तो आगे बात करते हैं एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन लेके। प्रॉब्लम है क्या है, on first January 2017 Ajay sold goods to Bhushan for 10,000। Ajay ने भूषण को 10,000 की चीजें सेल की, वस्तुएँ सेल की। Ajay draws a bills of exchange for 2 months for the amount due which Bhushan accepts and return it to Ajay. Yes, Ajay ने बिल ड्रा किया 2 महीने की due date पर और भूषण ने उसको एक्सेप्ट कर लिया और वापस कर दिया अजय को, तो वो लीगल डॉक्यूमेंट बन गया। Bhushan met the bill on due date, Bhushan ने पेमेंट कर दी जब due date आई। जर्नल एंट्रीज पास करनी है हमने अजय और भूषण की बुक्स में। अब भाई अजय ने सेल की है तो अजय ने ही बिल लिखा है तो ये drawer है, हम drawer की बुक्स में एंट्री सबसे पहले सेल की भूषण को फर्स्ट जनवरी को, Bhushan account debit to sale, Bhushan receiver है, गुड्स जा रही हैं तो सेल क्रेडिट होगी, being goods sold to Bhushan. अब बिल लिखा गया और एक्सेप्टेंस मिल गई, फिर वो लीगल डॉक्यूमेंट बन गया, bill receivable account debit to Bhushan account. Due date कैसे निकालते हैं, 2 महीने की उसका पीरियड है बिल की पेमेंट का, लिखा हुआ है क्वेश्चन में, ध्यान से देखो, फॉर 2 मंथ्स, क्लियर है ना यहाँ पे 2 मंथ्स। तो फर्स्ट जनवरी का 2 मंथ कैसे पूरे होंगे, फर्स्ट फेब को 1 मंथ और फर्स्ट मार्च को 2 महीने पूरे हो गए। 3 दिन ग्रेस की ऐड करेंगे तो क्या बन गया, फोर्थ मार्च due date आ गई। Cash account debit to bill receivable, payment receive हो गई है जी बिल रिसीवेबल के अगेंस्ट। समझ लगा, being bill met on maturity, bill की पेमेंट मिल गई है अभी maturitydate को। ये था drawer. अब drawee की बुक में क्या कंडीशन होगी वो देखते हैं। drawee कौन है, भूषण। भूषण ने परचेज की थी, purchases account debit to Ajay, Ajay को पैसे देने वाले बन गए, तो उसने अजय ने जब बिल लिखा था, भूषण ने एक्सेप्टेंस दी थी, तो इसके लिए वो बिल्स पेएबल है, Ajay account debit to bills payable, bills payable liability बन गई। वही due date को उसने पेमेंट कर दी, bills payable account debit to cash, अपनी लाइबिलिटी का उसने पेमेंट कर दी जो उसने देने थे, तो 10,000 की पेमेंट होगी, being bill paid on maturity, maturity date को उसकी पेमेंट होगी। ये था एक नॉर्मल सिंपल क्वेश्चन।
इस ढंग से अगर हम दोनों को पैरेलल लिखेंगे in the books of Ajay and जो drawer है, in the books of Bhushan as a drawee, आमने सामने लिखने का भी एक बेस्ट वे रहता है कि हम कंपैरिजन कर पाते हैं कि इधर सेल हो रही है, जो एंट्री इधर सेल है इधर परचेज, यहाँ बिल रिसीवेबल यहाँ बिल पेएबल, यहाँ इसने पेमेंट की ड्राई ने और इसने पेमेंट रिसीव कर दी drawer ने। इस ढंग से कंपैरिजन करना थोड़ा इजी लगता है। अगर हम चाहें तो ऐसे भी कर सकते हैं, दोनों बुक्स को एक दूसरे के पैरेलल बना। Discounting the bill receivable from bank by the drawer, इसको ध्यान से समझो। If the creditor और drawer needs money before due date, हमें पता है Bills Of Exchange की जो पेमेंट है कुछ महीनों के बाद मिलनी है, जितना भी उन्होंने फाइनल किया पार्टीज ने। अगर उस क्रेडिटर को या drawer को पहले पैसे की जरूरत है तो क्या होगा, तो वो बैंक से संपर्क करते हैं कि मुझे पैसे चाहिए, तो बैंक उनके बिल को डिस्काउंट करके दे देता है, उसमें से कुछ एज ए इंटरेस्ट उस अमाउंट का उतने महीने के लिए निकाल लेता है, जो बिजनेसमैन के लिए क्या हो जाता है, एक तरह का लॉस हो जाता है। डिस्काउंटिंग ऑफ बिल इसी को कहते हैं। Discounting of bill refers to the encashment of bill before the date of its maturity from bank. इसका मतलब यही होता है Bills Of Exchange को या बिल रिसीवेबल को बैंक से इनकैश करना, कैश पहले ले लेना due date से पहले, इस प्रोसेस को हम डिस्काउंटिंग ऑफ बिल कहते हैं। ध्यान रखना भी है, क्लियर। जब ऐसा हो तब accounting treatments क्या होते हैं। Accounting treatment for bill of exchange, when bill is discounted from bank by the drawer. Drawer ने अगर पहले डिस्काउंट करवा लिया तो क्या होगी एंट्रीज। पहली ये दो एंट्रीज हैं, व्हेन गुड्स सोल्ड, ये भी वही होगी, वही एम और एन है, N account debit to sale, इधर परचेज अकाउंट डेबिट टू एम, जो पहले मैंने की थी। अब एक्सेप्टेंस मिल गई, रिसीव हुई, तो वही bill receivable account account debit to N, इधर एक्सेप्टेंस दी तो ड्राई का M account debit to bills payable हो गया, बीइंग एक्सेप्टेंस गिवन। ये दोनों एंट्रीज तो सेम है जो मैंने पहले बता चुका हूं। आगे क्या होता है कि एम को पैसों की अभी जरूरत थी, पेमेंट मिलनी है मान लो बाद में, तो वो बैंक के संपर्क में जाएगा, बैंक से बिल को डिस्काउंट करवा लेगा। तब ट्रीटमेंट क्या होगा, तब ट्रीटमेंट क्या होगा, in the books of drawer bank account debit, discount account debit to bills receivable. ध्यान रखना ये being bill receivable discounted from bank. और जब drawer बिल को डिस्काउंट कराता है तो ड्राई की बुक में नो एंट्री, ये ध्यान रखना, no entry in the books of drawee. अब maturitydate आएगी, पेमेंट का टाइम होएगा, तो ड्राई ने पेमेंट कर देनी है, bill payable account debit to cash या बैंक, ओके, कैश अकाउंट भी हो सकता है, क्रेडिट या बैंक भी।
अब इस पोजीशन में drawer की बुक में कोई एंट्री नहीं आएगी, भी ध्यान रखो, क्योंकि ये पैसे कहाँ चले जाएंगे, टू कैश या बैंक, ये बैंक में चले जाएंगे, क्योंकि बैंक ने पेमेंट की थी उसको एडवांस में एज ए डिस्काउंट कर दिया था उसका bill. That is a procedure. आओ स्टूडेंट्स इसके रिगार्डिंग अब क्वेश्चन देखते हैं। Vinod sold goods to Darbara Singh for 1000। Vinod ने 1000 की गुड्स दरबारा सिंह को सेल की। He drew on the later bill for the amount payable after 3 month. 3 महीने के बाद बिल की पेमेंट होएगी आफ्टर डेट, जो भी बिल की डेट है, डेट नहीं दी हुई हमें ध्यान रखना होगा, डेट होती तो 3 महीने प्लस 3 दिन ग्रेस के। He discounted the bill with his banker for 990। उसने वही बिल 990 में डिस्काउंट करवा लिया। On maturity the bill is met, duly met. जब मैच्योरिटी डेट आई तो बिल की पेमेंट होगी। हमने एंट्रीज करनी है विनोद और दरबारा दोनों की बुक्स में। विनोद ने सेल किया है, विनोद drawer हो गया भाई क्योंकि बिल लिखेगा, दरबारा एक्सेप्टेंस देगा तो दरबारा क्या हो गया, ड्राई। अब दोनों की बुक्स में एंट्रीज क्या होगी, ये है ऊपर विनोद की बुक्स जो drawer है, नीचे दरबारा सिंह की बुक्स है जो ड्राई है। अब सबसे पहले विनोद ने सेल की Darbara Singh account debit to sale 1000 1000। Darbara Singh ने परचेज कर ली, purchase account debit to Vinod 1000 1000। अब विनोद ने बिल लिखा, दरबारा सिंह ने एक्सेप्ट कर लिया, तो विनोद के लिए क्या होगा जब एक्सेप्टेंस मिल गई, bill receivable, bill receivable account debit to Darbara Singh. और दरबारा की बुक्स में वही बिल्स पेएबल बन गया, Vinod account debit to bills payable 1000 1000। अब विनोद ने बिल को बैंक से डिस्काउंट कराया 990 पे, bank account debit discount account debit to bills receivable 990 bank से डिस्काउंट कराया, 10 डिस्काउंट हो गया, 1000 का बिल रिसीवेबल था। इस पोजीशन में दरबारा की बुक्स में कोई एंट्री नहीं आएगी, ध्यान रखना। जब बिल को क्या करवाया जाता है, डिस्काउंट करवाया जाता है। पेमेंट का टाइम आया तो दरबारा ने पेमेंट कर दी due date को, 3 महीने का था, 3 महीने प्लस 3 दिन ग्रेस के। अब यहाँ डेट नहीं है तो हम नहीं लिखेंगे। Bill payable account debit to bank, उसने पेमेंट कर दी। जब पेमेंट हुई तो अब विनोद की बुक्स में कोई एंट्री नहीं है, क्योंकि पेमेंट किसके पास जाएगी, बैंक के पास। बिल को कहां से डिस्काउंट करवा चुका था वो बैंक से, फाइनल पेमेंट बैंक लेगा। क्लियर? तो स्टूडेंट्स जल्दी में एक क्वेश्चन और करते हैं to make our self expert. एक और question, Dinesh received from Siddharth an acceptance of 3000 on 1 September 2012 at 3 months. 2012 को 3 महीने की डेट पर 1 सितंबर को 3000 की एक्सेप्टेंस मिली दिनेश को श्रीधर से, सिद्धार्थ नहीं है श्रीधर से।
सीधी एक्सेप्टेंस मिली है तो हम एक्सेप्टेंस से क्वेश्चन शुरू करेंगे। Dinesh got the acceptance discounted at nine percent per annum from his bank. Dinesh ने बैंक से डिस्काउंट करवा लिया 9% पीए का मतलब पर एनम पूरे साल का 9% डिस्काउंट है, तो हम तीन महीने का निकालेंगे क्योंकि बिल की डेट तीन महीने की है। तीन महीने के लिए इसका मतलब डिस्काउंट करवाया। On due date Shridhar paid the required amount, Shridhar ने पेमेंट कर दी जब due date I. Give journal in the books of Dinesh and Shridhar. Dinesh drawer है, अब श्रीधर कौन है? ड्राई, क्योंकि दिनेश को एक्सेप्टेंस मिली है भाई, ध्यान रखो। तो हमारे पास दो बुक्स होगी, in the books of Dinesh and in the books of Shridhar. कोई सेल परचेज की ट्रांजैक्शन नहीं थी, सीधी एक्सेप्टेंस मिल रही है। Bill receivable account debit to Shridhar 3000 3000 being Shridhar acceptance received. तो सीधा श्रीधर ने एक्सेप्टेंस दी तो उसके लिए वही बिल्स पेएबल बन गया, Dinesh account debit to bills payable. Clear? तो अब दिनेश ने बैंक से बिल को डिस्काउंट करवाया, bank account debit discount account debit to bill receivable. Discount कैसे निकालेंगे? 3000 पे 9% डिवाइड मल्टीप्लाइड बाय 3 डिवाइडेड बाय 12, तीन महीने का निकाला अभी तभी 3 ओवर 12 किया हमने मल्टीप्लाइड, ये 68 रुपीज आ गया अप्रोक्सीमेटली। इस ढंग से बाकी बैंक में कितने पैसे हैं, इसका मतलब 3000 में से अगर डिस्काउंट माइनस कर दो 2932। जब डिस्काउंट करवाया जाता है तो ड्राई की जो ड्राई है श्रीधर उसकी बुक्स में कोई एंट्री नहीं आएगी डिस्काउंट की, ये वाले की। अब फाइनल पेमेंट का टाइम आया, फर्स्ट सितंबर के बाद तीन महीने, फर्स्ट अक्टूबर, फर्स्ट नवंबर, फर्स्ट दिसंबर, तीन महीने पूरे हो गए, तीन दिन ग्रेस के, चार दिसंबर हो गया। Bill payable account debit to bank, इसने पेमेंट कर दी थ्री थाउजेंड की श्रीधर ने, पर अब दिनेश को पैसे नहीं मिलेंगे क्योंकि पैसे जो इसने पेमेंट की है श्रीधर ने वो जाएँगे किसके पास? बैंक के पास। So students that is the question. समझ लगा आपको? So students I think the whole concept is quite clear. हमने कुछ बेसिक numerical प्रॉब्लम करके Bills Of Exchange का नेक्स्ट पार्ट आज हमने किया, that is the second part of Bills Of Exchange. First part जो Bills Of Exchange का है वो इंट्रोडक्टरी है सिर्फ, उसको जरूर देखें। आने वाली टाइम में और बहुत सी वीडियोस इस चैनल पर आएँगी, इकोनॉमिक्स और कॉमर्स से रिलेटेड सब्जेक्ट्स और मोटिवेशनल वीडियोस ऑलरेडी इस चैनल पर हैं, आप उनको भी देखते रहें, नई वीडियोस का इंतजार करें। Till then thank you very much.